Indore Lok Sabha seat पर पुलिस और प्रशासन ने शांतिपूर्ण एवं निष्पक्ष ढंग से चुनाव संपन्न कराए हैं, जिसके मुरीद अब लोकसभा चुनाव के प्रत्याशी भी हो गए हैं। जी हां, यही वजह है कि निर्दलीय प्रत्याशी ने पुलिस और प्रशासनिक अधिकारियों का सम्मान किया। देखिए MP news की इस खास खबर में।
चुनाव मैदान में उतरे उम्मीदवारों को हर समय आयोग और जिला निर्वाचन के अधिकारियों से शिकायत ही रहती है, लेकिन इंदौर संसदीय सीट पर निर्दलीय उम्मीदवार रमेश पाटिल ने जिले में निर्विघ्न और शांतिपूर्ण चुनाव संपन्न कराने पर अधिकारियों का सम्मान किया। स्टैंडिंग कमेटी की बैठक में पाटिल ने जिला निर्वाचन अधिकारी लोकेश कुमार जाटव को पुष्प गुच्छ देकर सम्मानित किया और इसके बाद उन्होंने निर्वाचन कार्य में लगे सभी अधिकारियों का भी सम्मान किया।
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
इसके बाद रमेश पाटिल ने चुनाव मैदान में उतरे सभी निर्दलीय उम्मीदवारों और राजनीतिक पार्टियों के प्रतिनिधियों का भी पुष्पगुच्छ देकर सम्मान किया। रमेश पाटिल के अनुसार जिले के अधिकारियों ने न सिर्फ निष्पक्ष और निर्विघ्न चुनाव संपन्न कराया है, बल्कि जिले में मतदान का प्रतिशत भी बढ़ाया है, जिससे इंदौर का गौरव पूरे देश में बढ़ा है।
लोकसभा दो हज़ार उन्नीस चुनाव प्रक्रिया लोकेश कुमार जी जाटव जो अपने इंदौर शहर के कलेक्टर हैं, इनकी टीम ने पूरे तीन माह से अलग अलग महानगर पालिका हो, पुलिस कर्मचारी हो, शिक्षक हो, तहसील कार्यालय हो, इन सभी लोगों ने जो मेहनत करी है और पूरे देश में इंदौर शहर का नाम है। इंदौर शहर में शांतिता शांतिपूर्ण तरीके से जिस ये प्रक्रिया पार करी है और इसलिए मुझे लगा कि इंदौर शहर की जनता की ओर से इस पूरी टीम का आभार व्यक्त करना चाहिए और इसलिए मैंने फूल की गुलाब की कलियां देके इन सभी टीम लोकेश कुमार जाटव जी की पूरी टीम का आभार व्यक्त किया है। पुरानी लोकसभा की जो परसेंटेज है मतदाता की, तो इन लोगों ने जो भी कार्य किया उसके माध्यम से काफ़ी मतलब फ़र्क आया है। मतदाता जागरूक मतदान जागरूकता में लोग बाहर निकले हैं और इसलिए ये पूरे टीम का मतलब इसमें श्रेय है, यह मेरी सोच है।
कुल मिलाकर यह पहला मौका है जब किसी उम्मीदवार ने निर्वाचन से जुड़े अधिकारियों के कार्य की प्रशंसा करते हुए उन्हें सम्मान दिया है। बहरहाल अधिकारी भी निर्दलीय उम्मीदवार से मिले सम्मान से गदगद नजर आए। Bureau report, M P news, Indore.